तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक ऐप के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ, या फिर बोल सकते हैं samsung की एक बहुत ही कमाल की एक ऐप है जिसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ क्या नए फीचर्स एड ऑन किए गए हैं उसके बारे में आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा ही मैंने आपको बताया, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल के एक ऐप के अपडेट के बारे में जो कि आपको गुड लक के अंदर मिलती है और बहुत ही कमाल की ऐप है। इस ऐप का नाम है one hand operation. जैसे कि अगर आप यहाँ पर गुड लक वाली ऐप में चले जाएंगे तो वहां पर आपको दिख जाएगा one hand operation plus app, जो कि बहुत शानदार है। शॉर्टकट गैजेट्स या गैजेट्स का यूज करने के लिए सबसे ज्यादा यूज होती है और मेरे को तो बहुत ही ज्यादा पसंद है। मैंने सबसे ज्यादा वीडियो इसके लिए बना रखी है। अब इसके अंदर एक नया अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे। तो उसके लिए मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर पे। गैलेक्सी स्टोर पे जाने के बाद आप देखेंगे आपको इसके अंदर एक नया अपडेट यहाँ पर आपको मिल रहा है। यहाँ पर क्या नया अपडेट मिल रहा है आप देखेंगे, लिखा हुआ है यहाँ पर removed unsupported features smart select करके एक फीचर है, उसको रिमूव कर दिया। स्मार्ट सेलेक्ट फीचर क्या होता है, जैसे कि आप यहाँ पर एज को यूज करते हैं ना, तो इसमें आपको मिलेगा ये जो रो है ये स्मार्ट सेलेक्ट होती है। तो इस फीचर को ये कह रहा है कि यहाँ पर रिमूव कर दिया गया है, कहना है कि उसको यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। साथ में fix the issue of not working during drags and drop, तो आप जब ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे थे तो वो वर्किंग नहीं हो रहा था, तो वो उसका इशू यहाँ पर रिजॉल्व कर दिया गया। साथ में कुछ बग्स फिक्सेस थे उसको यहाँ पर फिक्स आउट किया गया। अब बात करें इस अपडेट को कब रिलीज किया गया, इसको रिलीज किया गया 30 अगस्त को और इसका जो साइज है 6.91 एमबी का है, जिसका वर्जन नंबर है 7.2.2.10। और अब इसमें मेन फीचर यही है कि इसमें रिमूव किया गया अनसपोर्टेड फीचर को और कुछ इनहांस फीचर एड ऑन किए गए और कुछ इसमें बग्सेस को फिक्स आउट किया गया। तो अब इसको पहले तो कर लेते हैं अपडेट, फिर देखते हैं। और अगर आपको नहीं पता one hand operation feature होता क्या यार, भाई बहुत ही शानदार फीचर है। अगर आपने नहीं यूज किया है तो इसको इंस्टॉल कर लेना और उसको यूज करना। इसकी वीडियोस आप मैं थोड़ी थोड़ी लिंक पे दे दूंगा, आप जाके एक बार इसको यूज करके जरूर देखिएगा। ये हो गया अपडेट। अपडेट होने के बाद जैसे कि मैं बताऊं आपको बोल रहा है, अब मैं आ गया हूँ यहाँ पर। यहाँ पर आने के बाद जो मैंने यहाँ पर टॉगल में ले लिया, अब यहाँ पर आप देखेंगे ये स्मार्ट सेलेक्ट का जो ऑप्शन था ये अभी भी व्यू हो रहा है। मेरे पास तो अभी भी आ रहा है, देख रहे हैं smart select rectangle, smart select oval, smart select animation and smart select pin to screen. तो भाई ये अभी भी आ रहा है। ये अब उसको वापस मैं आपको ले जाऊं, यहाँ पर क्या लिखा था, रिमूव अनसपोर्टेड फीचर्स, मतलब कि जिन मोबाइल में ये सपोर्ट नहीं कर रहा था उन मोबाइल में ये हटा दिया गया और जिन मोबाइल में चल रहा है उन मोबाइल से नहीं हटाए। अब ये फीचर कैसे वर्क करता है, लाइक मैंने यहाँ पर स्विच ऑफ कर लिया, मैंने उसको डायल अप पे चूज कर लिया। सपोज मैं आ गया हूँ, सपोज मैं अपनी ही एक फोटोज में आ गया हूँ या फिर कहीं ब्राउजिंग ही कर रहा हूँ। अब मुझे किसी चीज को कैप्चर करना है तो मैंने यहाँ पर ऊपर से सब व्यू करा, डायरेक्टली स्मार्ट सिलेक्ट आया और उसने उतने एरिया को सिलेक्ट कर लिया। आप देख सकते हैं सीधा ही उतने एरिया को सिलेक्ट कर लिया और डायरेक्ट मैं इसको यहाँ पर सेव आउट कर सकता हूँ। और अच्छे से बताऊं, मैं आ गया यहाँ पर इंस्टा पे, अब मैं इंस्टा पे आ गया हूँ। अब इंस्टा पे आपको दिख रहा होगा, अब मुझे मैंने वापस वही चीज करी। अब यहाँ पर आप देखेंगे स्मार्ट सिलेक्ट ने ऑटोमेटिक मेरी सिर्फ फोटो फोटो को सिलेक्ट कर लिया है। जैसे ही मैं डन करूंगा और वो मेरी फोटोज वहां पर सेव, पिन, कॉपी जो भी मुझे करना हो आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से फीचर यूज होता है और डेफिनेटली बहुत ही काम का फीचर है। आप देख रहे हैं जैसे मैं ऊपर करूंगा, ये ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा, आप देख रहे हैं उसने कैप्चर कर लिया। जैसे डन करूंगा वो वहां पर डन हो जाएगा। आप देख रहे हैं इस तरीके से वो फोटोज का या कुछ भी चीज को आपको सेव करना है तो स्मार्ट सिलेक्ट के फीचर के यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। हो सकता है कुछ डिवाइसेस में सपोर्ट नहीं कर रहा हो अभी, हो सकता है आपके पास जो डिवाइस है आप पे सपोर्ट नहीं कर रहा हो, बट मेरे पास ये चल रहा है अभी भी अपडेट होने के बाद भी और अच्छा चलने लगा है। मतलब कुछ जो बॉक्सेस होंगे उसको फिक्स आउट कर दिया गया है और उसको ले से और अच्छे से उसको कर दिया गया है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नई अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर Subscribe करिएगा। Thank you so much. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो वह डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.